हेलो फ्रेंड्स मैं हूं मीता, मेरे चैनल को कवित मीता में आप सभी का स्वागत है अगर आपके पास टाइम कम है और आपको लंच में कुछ अच्छा सा खाना हो तो फटा फट से बनाए ठेर सारी वेजी इसकी साथ वन पॉट रेसिपी यानि वेज पुलाव वो भी मिन्टो में अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले तो चलिए क्विक एंड इजी वेज पुलाव बनाना शुरू करती हूं मैंने यहाँ पर एक कप चावल लिया है जो माप में 200 ग्राम है ये मैं लंबे दानों वाली बासमती चावल ले रही हूं इससे पुलाव खिला खिला बनता है या आपके घर में जो भी बासमती चावल हो आप उससे भी ये पुलाव बना सकती है सबसे पहले मैं चावल को 2-3 बार अच्छे से रगड़ कर वाश कर लूँगी ताकि इसका स्टार्च निकल जाए ये देखे चावल को मैंने अच्छे से वाश कर लिया है अब मैं इसे 15 मिनट के लिए सोख होने के लिए रख देती हूं यहाँ पर मैं कुछ वेजीस ले रही हूं एक आलू है छोटे टुकड़ों में कटे हुए थोड़ा सा लॉंग बिन से बारी कटा हुआ एक परबल को भी बारी काट लिया है एक सिमला मिर्च है बारी कटा हुआ एक बीठ है इसे भी बारी काट लिया है यहाँ पर एक प्यास है बारी कटा हुआ एक टमाटर है इसे भी बारी काट लिया है एक टुकड़ा अद्रब को ग्रेट कर लिया है बारी कटी हुई हरी मिर्च है और यह कुछ खड़े गरम मसाले है जिसमें एक टेस्पून जीरा आठ दस काली मिर्च एक बड़ी लाइची और एक छोटी लाइची है चार लॉंग है दो छोटी टुकड़े दालचीनी के है और एक तेजपत्ता है जिसे दो टुकड़ों में तोड लिया है यहाँ मैं छोटी टुकड़ों में कटे हुए 100 ग्राम पनीर ले रही हूँ अब एक पैन में एक टेबली स्पून घी डाल दूँगी घी को मिल्ट होने देंगे घी मिल्ट हो गया है तो सबसे पहले मैं ये पनीर डाल दूँगी और इसे हलका शैलो फ्राई कर लूँगी पनीर फ्राई हो गया है तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ ये मैंने बावल में पनीर को निकाल लिया है अब उसी घी में ये सारे खड़े गरम मसाली डाल देती हूँ फ्लेम को लो रहने दूँगी और लो फ्लेम पर ही धीरे धीरे मसालों को भून लूँगी जीरे का कलर हलका सा चेंज होने दूँगी यहाँ देखिए जीरे का कलर चेंज हो गया है तो अब मैं इसमें अद्रक और हरी मिर्च डाल देती हूँ दो-चार सेकेंड के लिए भून लूँगी अब ये प्याज भी डाल देती हूँ प्याज को भी हलका सा ट्रांसलूसेंट होने देंगे प्याज को लगबग 15 से 20 सेकंड चलाने के बाद अब ये वेजिस डाल दूँगी ये परबल ये लॉंग बिंस ये आलू ये बीट और ये सिमला मिर्च सभी सबजियों को एक मिनेट भून लूँगी और वो भी लो फ्लेम पर वन फोर्थ टी स्पून हल्दी डाल दूँगी वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला पाउडर मैंने इसमें गरम मसाला पाउडर कमी डाला है क्योंकि खड़े गरम मसाली तो मैंने डाली ही है चला लेती हूँ इसे अभी गर्मी में जो मार्केट में इसलिए एवलेबल है, मैं वही वेजीज ले रही हूँ, आप चाहें तो अपनी पसंद की कोई भी वेजीज ले सकती है, अब इसमें ये चावल डाल दूँगी, मिक्स कर लेती हूँ अच्छे से, अब इसमें ये टमाटर डाल कर मिक्स कर लूँगी, मैं इसमें half teaspoon चीनी डाल रही हूँ, चीनी डालने से दो काम होगा, जो मैंने इसमें मसाले डाले है न, उसके टेस्ट को बैलेंस करता है और वेजीज के कलर को चेंज नहीं होने देता, अब इसमें टेस्ट के एकॉर्डिंग नमक डाल दूँगी, मिक्स कर देती हूँ का दोगना पानी डाले, यानि एक कप चावल में दो कप पानी डाले, मैं शुरू से फ्लेम को लो रखे हुए थी, अब मैं लिड लगा देती हूँ, और लो फ्लेम पर ही दस मिनट होने दूँगी, दस मिनट हो गया है, तो मैं लिड हटा कर चेक कर लेती हूँ, देखे, इ इसमें अभी थोड़ा पानी है, तो इस स्टेज पर मैं इसमें पनीर डाल देती हूँ, और एक बार इसे हलके हातों से चला लेती हूँ, अब मैं इसे पांच मिनट के लिए फिर से ढग दूँगी, पांच मिनट हो गया है, तो मैं लिड हटा कर देख लेती हूँ, देखे, पुलाव काफी यम्मी दिख रहा है और कितना खिला-खिला बना है तो मैं गैस बंद कर देती हूँ मेरा भीज पुलाव बनकर रेडी है तो अभी मैं इसे सर्व नहीं करूँगी अभी इसे 5-10 मिनट के लिए ढग कर छोड़ देती हूँ ताकि पुलाव अच्छे से सेट हो जाए ये दीखे 10 मिनट हो गये है अब मैं इसे सर्विंग बॉल में निकाल लेती हूँ एक एक दाना खिला खिला दिख रहा है वाकई बहुत ही टेस्टी बनी है अब मैं इसके उपर ग्रेटेट बीट से गार्निस कर दूँगी और ये थोड़ी सी धन्या पत्ती डाल देती हूँ ये मेरी वेज पुलाव बनकर रेडी है आप इसे राइता, सैलिड या फिर धन्या पत्ती की चटनी के साथ सर्व करें तो देखा आपने कितने कम टाइम में एक कम्पलीट मील बनकर रेडी हो गया और वो भी एक ही पॉट में तो एक बार आप इसे जरूर ट्राइ करें और मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपको मेरी वेज पुलाव की रेसिपी कैसी लगी अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल ना भूले जिससे मेरी आने वाली न पहले मिल जाएगी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में